हेलो फ्रैंड्स नमस्कार वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल फिक इंडिया में देल से स्वगत है आप लोग का पहली बार जो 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 आइन कर रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिएगा चैनल को बेल ऐकन को प्रेस कर दिजिएगा कि आगे कोई भी वीडियो में अफलोड करो तो आप तक उसका नोडिफिकेशन जल से जल परचे ठीक है तो आग में बताने वाला हूं आप लोग को कि भेकल कोई भी बेकल हो टू विलर थ्री विलर फॉर विलर इत्यादी कुछ भी कोई भी भेकल हो तो उसका जो है कारी के लिए आपको क्या करना होगा तो उसके लिए मैं आपको बताऊंगा ठीक है तो इसके लिए चलते हैं हम आप मोबाइला स्क्रीन पर फ्रेंड्स अब पहुंच गए मोबाइला स्क्रीन पर तो यहां पर सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा ठीक है तीक है गोर्मेंट का एफ है तो इसको सर्च किया हमने तो जो डाउनलोड नहीं कर रखे होंगे उनका जो है इंस्टाल करके आएगा तो यहां पर ओपन आ रहा है क्योंकि मैं डाउनलोड करके इंस्टाल कर चुका हूं तो यहां ओपन करते हम फिर डिटेल में आप लोग को बताते हैं पर इस परकार का इंटरफेस एगा यहां एक इक कर कर दो देशिए देश्टॉप में आपको जो भी सर्च करखे होंगे आपका जो गाड़ी है उसका डिटेल नीचे आ जाएगा ठीक है देन यहां DL dashboard है यहां पर driving license के बारे में driving license number यहां पर डालिएगा और search किजिएगा तो आपका driving license के बारे में detail आ जाएगा तो इसमें कुछ ज्यादा नहीं है बस इतना और यहां पर देखिए जो है अब यहां पर RC information हो गया DL information RC information मतलब registration certificate जो आपका number है उसके थुरू है उसका information है और DL information यहां driving license का information है search DL with date of birth आप driving license जो search कर सकते हैं date of birth के थुरू ठीक है यहां पर चलावन सर्च कर सकते हैं टैक्स है emergency service के लिए भी number दिया हुआ ठीक है तो इस प्रकार से इसमें काफी सारी facilitate है तो इसको आप लोग download कर लिजेगा देन इसको यूज कीजेगा government का app है आज के लिए इतना ही था thank you very much अभी अभी भी वी जोइन की हैं लिए चैनल के subscribe करना न भूलें और बेल लाकाइन को प्रेस कर दिजेगा वीडियो अच्छा लगे तो like, share, comment की कर दिजेगा फिर मिलते हैं next वीडियो में okay, तब तक के लिए bye, take care, share